स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। ये आ, मतलब समझिए वेडनेसडे का अपडेट है मेरे प्रिंटर प्रोजेक्ट पे। जैसे कि मैंने पिछले बार आप लोगों को दिखाया था कि ये एक 3D printer CAD मॉडल है और इसी तरह से मैं अपने बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये मेरा मतलब एक समझिए रफ मार्कअप स्टार्ट कर लिया है मैंने और आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से इंक्लोज्ड रहेगा, मतलब कहीं पर भी आ, कोई भी पार्ट एक्सपोज नहीं रहेगा। अगर आप इसे ऑर्थोग्राफिक में देखना चाहें तो आप देख सकते हैं जब भी जाएंगे तो ये कोई भी पार्ट इसका कहीं से भी निकला नहीं रहेगा। ये रफ ब्लॉकिंग है, लेकिन मैंने ऑलरेडी एक गलती नोटिस कर ली कि मैंने ये आ, मतलब बिल्ड प्लेट जो है मेरा 300 मिलीमीटर का रखना चाहता हूँ, लेकिन चूंकि मैं डुअल एक्सट्रूडर इसमें डालने का कोशिश कर रहा हूँ, ये जगह काफ़ी नहीं है, मुझे ये गैप और बड़ा रखना चाहिए। आ, मतलब एग्जांपल के तौर पे आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कि डुअल एक्सट्रूडर इस तरह का थोड़ा सा तिगड़म वाला चीज़ होता है। आ, मैं ऑब्वियसली इस डिज़ाइन का तो नहीं बनाऊंगा, लेकिन मेरा डिज़ाइन मतलब समझिए Hemera ये एक्सट्रूडर पे बेस्ड रहेगा। ये अभी सबसे एडवांस एक्सट्रूडर है 3D printer की दुनिया, मतलब ये सारा चीज़ एक ही जगह पे है और एक्सट्रूडर ही जान होता है 3D printer का। आपका सारा चीज़ कितना अच्छा हो, लेकिन अगर एक्सट्रूडर लटक गया काम खत्म, फ़र्क ही नहीं पड़ता बाकी सारा चीज़ से। तो एक्सट्रूडर में क्या क्या चेंज किया गया है तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जनरली क्या है, ये एक्सट्रूडर एरिया है, स्टेपर मोटर है, यहाँ हीट सिंक है और ये हीटर ब्लॉक बहुत बड़ा वॉल्यूम है। ऑब्वियसली इतना बड़ा चीज़ को मोटर इधर उधर मूव करेगा, उसमें खूब सारा एनर्जी लॉस होगा, प्लस एक्सेलरेशन डिसलेरेशन स्लो रखना पड़ेगा, नहीं तो ये अच्छे से काम नहीं कर पाएगा। ये ऑसिलेट ज़्यादा करेगा क्योंकि देख रहे हैं मतलब रॉड यहाँ पे और ये एकदम मतलब समझिए एक दो इंच से ज़्यादा बाहर निकला हुआ है, तो ये स्ट्रक्चरली नहीं इतना अच्छा है। और मेरा जो एक्सट्रूडर का डिज़ाइन के पीछे मैं पड़ा हूँ वो इस तरह का एक्सट्रूडर डिज़ाइन है, इसे कहा जाता है गियर्ड डुअल ड्राइव। सबसे एडवांस अगर आप कुछ बनाना चाहते हैं तो यही है। तो आप ये देख सकते हैं ये स्टेपर मोटर का शाफ्ट है, उसमें एक गियर है, तो उससे ये बड़े गियर को चलाता है। अब आप बोलोगे भाई इसका ज़रूरत क्यों है, स्टेपर मोटर तो काफ़ी पावरफुल होता है। बात सही है, और जनरली सारे 3D प्रिंटर्स में यही रहता है, मतलब डायरेक्ट देते थे। जैसे इसमें भी यहाँ पे एक दिया हुआ और ये डायरेक्ट है, मतलब ये डायरेक्ट पुश करता है फिलामेंट को। प्रॉब्लम ये है कि आ, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे इन्होंने कंप्यूटर वाले में तो दिखाया कि ये दोनों मोटर सेम है, लेकिन रियल लाइफ में ये मोटर छोटा है, ये बड़ा है, क्योंकि मतलब सब बहुत ताकत लगता है स्पूल से खींचने में, क्योंकि स्पूल जो है ना कई बार फंस जाता है, उसको काफ़ी ज़ोर से खींचना पड़ता है। दूसरा क्लॉग भी होते हैं नोजल्स में, कई बार हुआ कि नोजल्स ठीक से क्लीन नहीं हो पाया तो आपको मतलब मोटर को एक्स्ट्रा जोर लगाना पड़ता है, तो बहुत स्ट्रॉन्ग मोटर लगते हैं स्टेपर में। तो उसके बाद ये सब मोटर जो मतलब नॉर्मल मार्केट में मिलता है, ये ऑलमोस्ट अपना पावर दे रहा है मैक्सिमम पे, मतलब ये समझिए हंड्रेड परसेंट पे चल रहा है, तो और पावर दे नहीं सकता। तो उसको पावर देने के लिए सबसे सस्ता ऑप्शन रहता है कि भैया गियर्ड कर दो ताकि उसका पावर बढ़ जाए। तो मतलब स्लो ज़रूर हो जाएगा, लेकिन फिलामेंट आप देखते होंगे उतना स्पीड से खपत नहीं होता है, आरपीएम स्लो रहता है, तो आरपीएम ये और स्लो कर देगा और टॉर्क बढ़ा देगा। तो स्पीड की तो ज़रूरत नहीं है इस जगह पे, तो टॉर्क बढ़ा दिया, पहला वो फ़ायदा हो गया। तो इससे मतलब फिलामेंट एक्सट्रूजन में थोड़ा उम्फ आ जाएगा। दूसरा आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे दो गियर तिगड़म लगे हुए हैं, इसे कहा जाता है डुअल ड्राइव, यानी कि फिलामेंट को ये दोनों तरफ से दबाएगा। ऐसा होने से फ़ायदा ये रहता है कि फिलामेंट जो है कई बार फिसल सकता है। फ्लेक्सिबल में जनरली ऐसा नहीं होता, लेकिन पीएलए में हो सकता है, एबीएस में हो सकता है कि फिसल सकता है, क्योंकि जैसे जनरली जो भी आप एक्सट्रूडर देखते हैं उसमें आ, लगता है नॉर्मल एक्सट्रूडर का फोटो ही नहीं, हाँ जैसे ये नॉर्मली आप देखते होंगे एक तरफ गियर रहता है, एक तरफ बेरिंग रहती है। प्रॉब्लम है कि बेरिंग तो स्मूथ सरफेस दे रहा है ना, ये दांत पकड़ ले रहा है ठीक है, लेकिन दूसरी तरफ से अगर वो फिसलने वाला रहा, कई बार फिसल जाता है, उससे फिलामेंट स्ट्रिप कर जाता है। तो जनरली ये मतलब सिंपल ऑप्शन है, चीप एंड बेस्ट के मामले में कह सकते हैं, लेकिन मतलब अगर आपको ऊँच चाहिए, थोड़ा चाहिए कि नहीं मेरा फिलामेंट कभी ना फिसले और एक्यूरेसी हाई रहे, तो आपको डुअल चाहिए कि यानी दोनों तरफ से फिलामेंट को पकड़ा रहे। तो इस तरह का ये है। और मैं डायरेक्ट ड्राइव बनाऊंगा, बोर्ड एंड ट्यूब वाला स्टाइल नहीं रहेगा मेरा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि एक्सट्रूडर यहाँ पे लगा हुआ है, फिर वो फिलामेंट को यहाँ फीड कर रहा है, वो नहीं करूँगा, मेरा डायरेक्ट यहीं पर रहेगा सारा चीज़। इसे डायरेक्ट ड्राइव कहते हैं। और इसी तरह का मेरा मैकेनिज्म, ऑब्वियसली ये थोड़ा सीएनसी मशीन वालों लोगों का है, क्योंकि ये मोटर 17 नहीं 23 साइज़ का मोटर है, तो ऑब्वियसली मेरा तो छोटा रहेगा। और ये Hemera है, Hemera का आप देख सकते हैं बहुत इन्होंने बहुत मेहनत किया ये सब छोटा बनाने, मतलब जेन्युइनली इन्होंने मोटर में ही छेड़खानी कर दी ताकि फेस प्लेट में ही ये मतलब यहाँ पे बेरिंग सीट बना लिए हैं, इसी में गियर की काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है। और आप ये देख सकते हैं ये लोग का भी ये है कि मेटल टूथ है, तो ये आराम से फिलामेंट को इधर से पकड़ेगा और यहाँ पे आप जो दूसरा गियर देख रहे हैं, ये गियर इस साइड में एक और लेवल आर्म पे रहता है, उसको पकड़ेगा, इस तरह का डुअल ड्राइव। तो ये आ, मेरा आज का प्लान है कि मैं ऑब्वियसली ये डिज़ाइन में जो बेवकूफ़ी कर दिया उसको सही करने की कोशिश करूँगा। और आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा फाइल हो गया है मेरा, मतलब नाम के मामले में ट्वेंटी ट्वेंटी इस्तेमाल किया है, ट्वेंटी फोर्टी इस्तेमाल, काफ़ी बम बम चीज़ इस्तेमाल हुआ है। लेकिन एक रफ़ आइडिया अब मुझे आने लगा कि कैसा बनेगा प्रिंटर, कैसा दिखेगा। और मतलब आप बोलेंगे भाई यहाँ ये ऐसे लटका हुआ है, बातें समझिए, अगर सब चीज़ सही रहा तो मुझे मेन इसी के गैप के बीच में मैं प्लाईवुड या एल्युमिनियम का एक शीट डालने की कोशिश करूंगा ताकि ये पूरी तरह से इनक्लोज रहे। और चूंकि इसके अंदर हीटर वूटर है तो मैं कोशिश ज़रूर करूंगा कि मेटल से इनक्लोज कर सकूं, ताकि अगर आग लगने के केस में इसके बाहर आग ना लग जाए, गर्म ज़रूर हो जाए लेकिन इसके बाहर आग ना निकले। 3D Printer काफ़ी सीरियस चीज़ है, इसको मजाक में नहीं, खास करके मेरा जैसे जो सिलिकॉन हीटर आप यहाँ देख सकते हैं, ये हुआ एल्युमिनियम बिल्ड प्लेट, ये हो गया सिलिकॉन मतलब हीटिंग पैड, और ये हो गया मेरा इंसुलेशन। इंसुलेशन के नीचे ये हो गया बेड फ्रेम, बेड फ्रेम के नीचे आएगा मेरा ये आ, मतलब बेरिंग ब्लॉक्स, बेरिंग ब्लॉक्स के नीचे आएगा बेरिंग रेस जिसे कहा जाता है, और ये सी चैनल पे सारा चीज़ रहेगा। तो यहाँ में मतलब काफ़ी हष्ट-पुष्ट तंदुरुस्त अमाउंट में एनर्जी डंप की जा रही है, आग लगना कोई असंभव बात नहीं है, तो सावधानी बरतना फ़ायदेमंद साबित होगा। तो अभी तक तो यही डिज़ाइन आप पहुंचा है, गाड़ी थोड़ी धीमे चल रही है, लेकिन ये फजीयत वाला चीज़ है, इसका रीनेमिंग करने में ही मुझे बहुत टाइम लग गया। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि स्क्रीन रिकॉर्ड करते रहूँ हर चीज़ का, और जब पूरा हो जाएगा तो एक थोड़ा टाइम लैप्स बना के दिखा दूंगा, लेकिन इससे आपको समझ में आएगा कि मैं कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप लेके चल रहा हूँ। इससे काफ़ी चीज़ सीखने को मिला इन्होंने ये डिज़ाइन से।
तो वही आने वाला टाइम में और रिसर्च करना। मेन मुझे मेरा खर्चा होगा यही बनवाने में, मतलब मुझे कहीं से इसका आ, मिलता ही नहीं है ये, इसे जो कहते हैं ना डायरेक्ट ड्राइव, खुद से डिज़ाइन करना पड़ेगा। कुछ प्लस मुझे Hemera का एक प्रॉब्लम है कि उसका हीट सिंक का डायरेक्शन जो है, Hemera का हीट सिंक का डायरेक्शन जो है ये इस तरह से Hemera लगाया जा सकता है। तो बात आप देख रहे हैं कि बहुत दूर हो जाएगा ये बेरिंग से। मैं उसको एकदम नोज़ल आपका बेरिंग के जितना नज़दीक रहेगा वो उतना स्टेबल रहेगा, जितना दूर रहेगा मतलब समझिए आम आपका यहाँ ज़्यादा हिलेगा नहीं, लेकिन इतना दूर है ज़्यादा हिलेगा, और दूर है हिलेगा ज़्यादा। तो इसीलिए ऑसिलेशन कम करने के लिए कोशिश की जाती है जितना नज़दीक हो सके, आ, मतलब ये जो नोज़ल पॉइंट है जो एक्चुअल मटेरियल प्रिंट करा है जितना स्टेबल हो सके उतना अच्छा रहेगा। तो Hemera ये मामले में बहुत अच्छा है। Hemera का तो ये डायरेक्ट ड्राइव है, मतलब एक तरफ आप चाहें तो इसे बोर्डन में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन चाहें तो यहीं पे आप डायरेक्ट हीटर ब्लॉक लगा सकते हो, ये हीट सिंक की तरह बिहेव करेगा। तो सब चीज़ इंटीग्रेटेड होने से ये काफ़ी अच्छा है। लेकिन इसका एक शिकायत काफ़ी लोग करते हैं कि ये बहुत जाम बहुत होता है, तो मुझे डिज़ाइन में थोड़ा सा हुहा करना पड़ेगा ताकि ये थोड़ा सा बेटर रहे या एटलीस्ट ईजिली रिपेयरेबल रहे, खोल खाल के मैं तुरंत ठीक कर पाऊँ तो भी बम बम रहेगा। तो इसी के साथ आज का अपडेट का अंत करते हैं और आप लोगों को <laughs> देख बताते जाइए कि आप लोगों को कैसा महसूस हो रहा है, या आप लोगों में से किसी ने खुद से ट्राई किया है बनाने का, और अगर आपके पास कोई टिप्स एंड ट्रिक्स है फ्यूजन 360 के बारे में प्लीज़ शेयर करें, क्योंकि ये तो मेरा बैंड हो जा रहा है थ्री फ्यूजन 360। और अगर आपने ये वीडियो देखा और आपको मज़ा आया, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लगा, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं है, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उसमें मुझे पता चले वो कितना नापसंद हुआ है। और आपसे कहूँगा कि हर कमेंट लिखिए, क्योंकि मैं हर कमेंट का जवाब देने की कोशिश ज़रूर करता हूँ। और इसी के साथ मैं आप लोगों से विदाई लेना चाहूँगा। धन्यवाद।